कि हेलो प्रेंट्स बीपेश से रेलेटिट जेनरल स्ट्रेज पेपर 2 का आज का टॉपिक देखते हैं जेनरल राजिती में अपरादिकरन किपनलाइजेशनी पॉलिटिक्स तो यह आपके आप्शनल पेपर के लिए भी हो जाएगा और जेनरल स्ट्रेज पेपर 2 में भी इस सबसे बड़ी अवादिक वाले राज जुक्तर प्रदेश में विदाम सभा चुनाव होना है सबीर पार्टी अपने जोड़ तोड़ में लगी हुई है इस जोड़ तोड़ के चक्कर में राजनेतिक पार्टियां प्रादिक पुष्टी भुमी रखने वाले लोगों को भी यहां देना है कि एक्जाम जिस वक्त रहेगा उस पर का जो प्रश्थिती रहेगा उसके नुसार इस कुष्टिन का अंसर देना है ठीक है ना चली निक्ष देखते हैं कि और क्या है 2442 मामले लंबित है इसमें से 2556 मामले ऐसे हैं जो बर्तमान सांसदो और विध्यान विधायकों के खिलाब हैं इन आपरादिक मामलों में भष्टाचार मनी लांडरिंग साबजनिक संपती को नुकसान मानहानी और दोखा धड़े और यहां तक कि बलातकार और हत्या आदे क के मामले भी सामिल हैं इसमें से जादातर मामले जान बुझकर अबग्या करने और अधिकारियों त्वारह जारी आदेसों में बाधार डालने के कारण IPAC की धार 188 के तहट दर्ज हैं 413 मामले एसे हैं जिन में अगर सजा हुई तु आज इवन करावास का प्रफधान है और इन 413 में से 174 मामले मौझूदर संसदू और विध्याकों की खिलाब है गुरावतल है की राजनेताओं और जनपरति निधियों के खिलाब सबसे ज़्यादा मामले उप्तर परदेश में नंबित है राजनती में अपरादी करन के लिए किसी एक बेक्टि किसी एक संस्ता या किसी एक कारक को जिमेदार नहीं ठहराया जा सकता चुकि इन अपरादियों का अपने चेतर में अच्छा खासा दबदबा रहता है और ऐसे में संभवना रहती है कि यह चुनाब जित जाएंगे इसलिए राजनीती दल भी उन्हें ठिकट देने के लिए लाइत रहते हैं वहीं अगर आम आदमियों की बात करे तो वो इन अपरादियों के बाहुवल और पैसे से इतना परभावित हो जाते हैं कि बिना जाज कि यहीं भोड़ दे देते हैं कई बार भारत में चुनाबी महौल जाती और धर्म के धार पर तैह होता है ऐसे में भी इन अपरादियों को काफी फाइदा मिल जाता है इसके अलावा राजनीतिक दलों के सुचारू संचालन के लिए पैसों के अशक्ता होती है इन अपरादियों के पास प्रयाप्त मातरा में पैसा होता है और या पार्टी की फंडिंग में काफ़ी उवदान करते हैं और इसी फंडिंग के अधार पर बड़ी असानी से टिकट हासिल कर लेते हैं इस तरह या तमाम ऐसे कारण हैं जो राजनीती में अप्रियाज़ी करन को बढ़ावा देते हैं कि अब देखते हैं कि इस मामले में कानून क्या कहता है थोड़ा इसकी बात करते हैं कि जनपर्ति निदीत वधिनयंó 1951 के तहति कीप या प्रादिक मामले मैं सजा एक थोने को पसचाल चुनाब नहीं लड़ सकते हैं और इसमें बात करते हैं कि यह प्राब्धान यह है कि कोई द्यूर्ट 9 के मिक्ति 2 साल के सजा पराब्त कहिया हो दो तो इस कानून की धारा आठ के तहत किसी प्रापतिक मामले में दो अध्वा दोसे अधिक बड़्शों के सजायापता वेक्ति को चुनाब लड़ने से पर्तिवन्दित किया गया है में नहीं है हलाकि मामलों के सुनवाई में देरी के चलते जीन नेताओं का मामला दालत में विचारत धीन है वह तो चुनाब में भाल लेहीं है ठीक है और चलिए आगे देखते हैं और क्या है राजनीतीन में अपरादी करण पर चिंता जाताते हुए सुम्प्री कोट ने फरवरी 2020 में कुछ निजसा निर्देश जारी किये थे सुप्रीम पोट ने सभी राजनीतिक दलोग को उनके दोबर अपने चुनाबित में दिवारों पर टिकट देने के 48 घंटों के भी दर अपनी वेपसाइट के होमपेज पर अपरादी की तिहास वाली उमीद्वार शिर्शक के तहत अपरादी की तिहास लिए कोई हो परकास देख लिते हैं आगे क्या किया जाना चाहिए इसे सग्योग का कहना है कि राजनीतिक दलोग को खोद ही दागी वेक्तियों को फिकर देने से पचना होगा अनेता एक समय ऐसा आएगा जब जनता का इन दलोग के उपर से विश्वास उठ जाएगा इसके अलावा जन परतिन अधेनियम में संसोधन करका इसे नेताओं को चुनाब लड़ने से प्रतिबंदित किया कर देना चाहिए जिनके खिलाब जगन्य अपराद के मामले लंबित हो दागी नेताओं के मामले को फास्ट रेकॉर्ड की मदब से समन्दित मामले उस इग्रता से निफ्टाना चाहि है चुना में फंडिंग को लेकर ज्यादा से ज्यादा फर्दासिता लाई जाए भारत की निरवाजन आयों को राजनेतिक दलों के बित्ते खातों के और शक्ति परदान की जानी चाहिए तो कुछ ये बातें हुई आपके लिए बीपेसी मेंस जिनल श्रजी पेपर टू ठ इतना ही हमारे चैनल पेसी परकार्ट से ट्यारी के लिए बनने है में से रिलेक्टिड और सारे वीडियो धीरे-धीरे में अफ्लोड करना आओ शुरू कर दिया हूं ठीक है तो वीडियो को आगे अपने सर्चली में भी हिलाएं चलिए ठीक है आज पर क्लिक नहीं धन्यव झाल